कैलाश परवत जो भगवान शिव का घर है हजारों लाखों सनातनी इसके दर्शन करने के लिए कई दिनों की लंबी यात्रा तै करते हैं और पहुँचते हैं कैलाश मान्सरूबन जहां से दर्शन होते हैं भव्य कैलाश परवत के लेकिन इसमें एक बड़ा बाधक है चीन का रवया अब तक कैलाश परवत के दर्शन के लिए तिबबत से होते हुए जाना होता था जिस पर चीन ने अवैध रूप से अतिक्रमण किया हुआ है लेकिन अब सनातनियों को उस दुर्गम मार्क से नहीं जाना पड़ेगा क्योंकि अब भारतिय उत्राखंड से ही कैलाश तर्शन का लाब उठा पाएंगे दरसल उत्राखंड में एक जगा है लिपुलेख दर्रा जहां से भगवान शिव का घर कैलाश परवत दिखाई देता है जिसे पिथोरागर के स्थानिय लोगों ने खोजा था पिछले वर्ष प्रधान मंत्री मोदी जी ने भी यहां पहुँचकर कैलाश परवत के दिव्य दर्शन किये थे और अब सरकार इसके लिए मार्ग को सुगम बनाने का कारे कर रही है आईए अब आपको बताते हैं कि कैलाश परवत का महत तो क्या है कैलाश परवत सनातनियों के लिए अत्यन्त महत पूर्ण और पवित्र स्थान है क्योंकि यहीं पर भगवान शिव का घर है भगवान शिव माता पारवती के साथ यहीं पर निवास करते हैं कैलाश परवत की उचाई लगबग 6,714 मीटर है इसे धर्ती का केंदर बिंदू भी माना जाता है प्राचीन काल से लेकर आज तक कई लोगों ने कैलाश परवत पर चढ़ने की कोशिश की है लेकिन आज तक कोई भी सफल नहीं हो पाया है माना जाता है कि 11 सदी में एक तिब्बती बौध योगी मिला रेपा ही कैलाश परवत की चढ़ाई करने में सफल हुए थे मानेता यह भी है कि कैलाश परवत पर समय बहुत तिवरता से व्यतीत होता है सनातनियों का मानना है कि इस परवत की तीन या तेरह परिक्रमा करनी चाहिए इसकी परिक्रमा पापों से मुक्ती पाने का एक मार्ग है कई तीर्थ यात्री दंडवत प्रणाम करते हुए भी इसकी परिक्रमा करते है ऐसा कहा जाता है कि जो व्यक्ति कैलाश परवत की 108 परिक्रमा पूरी कर लेता है उसे जन्म और मृत्यों के चक्र से मुक्ति मिल जाती है पहले कैलाश परवत के दर्शन के लिए कैलाश मान सरूवर तक पहुँचना होता था जिसके लिए भारत के लिपुलेख बॉर्डर से नेपाल होते हुए तिबबत जाना पड़ता था इसके लिए चीन से पर्मिशन लेनी पड़ती थी और वीजा और पास्पोर्ट भी ज़रूरी था कैलाश मान सरूवर की यात्रा में कम से कम 21 दिन का समय लगता है कोविड महामारी आने के बाद से तो कैलाश मान सरूवर की यात्रा को बंद ही कर दिया गया था आप जानते हैं कि मान सरूवर जील क्या है दरसल कैलाश परवत से कई बड़ी नदियां जैसे सिंधू, ब्रह्म पुत्र और सतलुज आदे निकलती हैं इसके साथ ही कैलाश परवत के नीचे दो प्रमुख जीलें भी हैं जिनके नाम है मान सरूवर जील और राक्षश जील मान सरूवर जील विश्व की सबसे उचाई परिस्थित जीलों में से एक है ऐसी मानिता है कि इस जील में सनान करने से सारे पाप धुल जाते हैं सर्दियों में ये जील पूरी तरह से जम जाती है और कर्मियों में जब ये पिघलती है तो इसमें से मंत्र मुग्ध कर देने वाली मृदंग की आवाज निकलती है आईए अब आपको बताते हैं कि कैलाश परवत के दिव्यदर्शन के लिए नया मार्क क्या है कैलाश परवत के दिवेदर्शन के लिए सबसे पहले आपको उत्राखंट के पिथोरागड आना होगा इसके बाद बस के माध्यम से पिथोरागड से 90 किलोमेटर दूर नैपाल बॉरडर परिस्थित धारचूला पहुचना होगा धारचूला से आगे जाने के लिए आपको पर्मिट लेना पड़ेगा साथ ही हेल्थ चेकप भी कराना होगा ये सब होने के बाद धारचूला से गुंजी के लिए निकल जाएए धारचूला से गुंजी के लिए शेयर टैक्सी भी चलती है इसके अलावा आप बुकेंग करके भी जा सकते हैं गुंजी पहुंचकर आप आसानी से लिपुलेक दर्रा पहुंच जाएंगे जहां कैलाश व्यू पॉइंट से आप कैलाश परवत के दिवे दर्शन के साथ-साथ यहां के सुहावने दर्श्य और अलोकिक शांती का आनंद उठा सकते हैं